संसद में आपत्ती जनक भाशा का इस्तेमाल कर BJP के सांसद रमेश बिधूरी घिर गए हैं सूत्रों को मताबिक लोग जबा स्पीकर ओम बिरला बिधूरी के आपत्ती जनक शब्दों से नाराज हैं स्पीकर ने बिधूरी को भविश्य में ऐसे शब्दों का इस्तेमाल नहीं करने की चेतावनी दिये और कहा है कि ऐसा हुआ तो कड़ी कारेवाई होगी रमेश बिधूरी जिनकी तस्वीरे आप देख रहे हैं अपत्ती जनक भाषा का इस्तेमाल क्या? स्पीकर नाराज हुए, कड़ी चेतावनी दिये कि भवश्य में ऐसे शब्दों का इस्तेमाल नहीं होना चाहिए अगर हुआ तो कड़ी कारेवाई की जाएगी ये अपडेट हम आपको बता रहे हैं अब क्या है कि बिधूरी के अमर्यादित बोल पर सियासी संग्राम छड़ गया है कॉंग्रिस ने बिधूरी के शब्दों को बीजेपी की सोच करा दे दिया शिव सेना ने लोकसभा स्पीकर से बिधूरी के खलाब कड़ी कारेवाई करने की मांग की है सुना देते हैं आपके पार्लिमेंट की शुरुवात बिधूरी से हुआ है इनके शब्दों से हुआ है और ये बीजेपी की मच्छा को दर्शाता है ये बिधूरी जो कह रहे हैं ये बीजेपी की मच्छा मैं रक्षा मंत्री का खुद बहुत अदर करता हूं सर्मान करता हूं उनकी मजबूरी थी उनको उटना पड़ा उन्होंने आफी मांगी पर मैं जरूर ये मांग करूं कि इस सांसत के किलाफ गड़ी कारवाएं की नी करनी चाहिए विधूरी ने चाहिए भाशा का इस्तेमाल किया है मैं समझता हूं ये एक fit case है suspension के लिए और इनके किलाफ गड़ी सी कारवाएं की जरूर भाशा है अन-parliamentary है, hateful है, divisive है और ये वही है जो sentiment ये पूरे देश में पहला रहे हैं जो जहर इन्होंने पहलाई है आज वो पार्लिमेंट के नए पार्लिमेंट में गूज रहा है शर्मनाक है और मैं मानती हूं speaker को इस पर जल्से जल्स कारवाई करनी चाहिए अब इस पर जुड़ रहे हैं हमारे साथ अभिशेक उपाध्याय और जैनेंद्र हमारे दोनों वरिश संबाद्धाता सबसे पहले चलते हैं अभिशेक के पास है और बीजेपी के लिए बहुत embarrassing है हमारी जो जानकारी यह है कि पार्टी नेतृत भी इससे काफी खासा नाराज है चुकि यह सब पार्लेमेंट के भीतर हुआ है पहली बात दूसरी बात जिस तरह से narrative पूरा change हुआ है इससे जो आज उत्सा का दिन है जो पार्टी नेतृ है और वो इस कदर शर्मनाक है कि उसके बारे में आप जितनी बात करेंगे उतनी ही जादा आपको embarrassment होगी इसलिए हमारी जानकारी यह है कि पार्टी नेतृत काफी नाराज है लोग से बादक से नाराज ही जताई है और कुल मिला करके इस पर मुझे जो जो हमारी जानकारी क हमारे साथ जुड़े हुए हैं जैनेंद्र अब कॉंग्रेस इसको मुद्धा बनाने की कोशिश करेगी अगर आपकी किसी नेता से बात हुई हो क्या इसके लिए वो आगे क्या करने वाले हैं कोई राजनीतिक कदम जो कॉंग्रेस उठाने वाली हो जानकारी बिल्कुल दीके कॉंग्रेस ने साथ तोर पर अभी जैराम रमेश का बयान हमने सुनवाया कि कॉंग्रेस ने इस बयान की निंदा की है आप अत्ती जनक बताया और कहा है कि ये सिर्फ दानिश अली नहीं जिनको टार्गेट करके रमेश विदूरी ने कहा ये पूरे संसद का अपमान है न सिर्फ कॉंग्रेस बलकी शिवसेना को आपने सुना त्रणमूल कॉंग्रेस की तरफ से निंदा की गई है रमेश विदूरी को सस्पेंट करने की मांग विपक्षी दल कर रहे हैं जिस तरीके की भाशा का इस्तमाल रमेश विदूरी ने फ्लोर आप दा है उससे पूरे संसत की मर्यादा जो है वो तार-तार हुई निश्चित तोर पर इसी वज़े से लोक्सपा ध्यक्ष भी नाराज हैं और देखना यही है कि रमेश विदूरी पर कारवाई क्या होती है सी पीम ने तो रमेश विदूरी के गिरफतारी तक की मांग कर दी है दे आखिर यही वो वक्त है यही वो मुद्दा है जिसको खूब भुनाया जाए आगे रमेश भी दूरी पर सियासी संग्राम थमने का तो नाम नहीं ले रहा है अब आम आदमी पार्टी के सांसद संजय सिंग और समाजवादी पार्टी से सांसद स्टी हसन ने भी इस मामले प सांसद को जो लोकसभा में चुन कर आया है लाखो जनता ने उसको चुन के भेज़ा है आपने उस सांसद को वहां आतंकवादी कह दिया गाली देदी ऐसी ऐसे शब्द का इस्तेमाल कर दिया जो मैं आपको बोल नहीं सकता तो इसलिए दानिश अली का जो जिस प्रकार से अ आम जनता में जा रहा है जो लोग हिंदुस्तान का ताना बाना खतम करना चाहते हैं सांपर दाइक सोहात खतम करना चाहते हैं हमारी पुरानी तहजीबों को खतम करना चाहते हैं वो लोग उन लोगों से मिलेवे हैं जो देश का भलानी चाहते जो देश को तोड़ना चाहत कि यह लोग कुछ ऐसी संस्थाओं से तो नहीं जुड़े वे हैं जो हमारे देश को महां शक्ति बनने से रोगना चाहते हैं तो मुद्दा तो बड़ा है मुद्दा गंभीर भी है क्योंकि आम बोल चाल की भाषा में कहा जाता है कि संसदिय भाषा का इस्तेमाल करे और संसदिय का इस्तेमाल न करे और उसी संसद में ऐसा होगा तो विपक्स तो घेर नहीं कुशिश करेगा अब उसी में आगे बढ़त अथा खाई है इसलिए हर दिन एक नया निचलास्तर मिल जाता है मुझे भरोसा है कि इसके खलाब कोई कारिवाई नहीं होगी अब ट्वीट करके ये कह रहे हैं बीजेपी को घेरा है और कहा है कि हर रोज एक निचलास्तर मिल जाता है और कारिवाई भी नहीं होगी